इस कहानी का नाम है Lisa Sthalekar. जन्म देने के बाद लड़की को फेंकने वाले माता पिता अंदर ही अंदर रो रहे होंगे, क्योंकि वे अपनी पैदा हुई बेटी से मिल भी नहीं सकते। महाराष्ट्र के पुणे शहर में एक अनाथालय है, जिसे श्रीवत्स अनाथालय कहा जाता है। तेरह अगस्त उन्नीस को शहर के एक अनजान कोने में एक लड़की का जन्म हुआ। माता पिता को नहीं पता था कि यह एक मजबूरी है कि उन्होंने सुबह सुबह इस अनाथालय के पालने में अपने जिगर के टुकड़े को फेंक दिया। प्रबंधक अनाथालय की प्यारी सी बच्ची का नाम लैला रखा गया। उन दिनों डॉक्टर हरेन और सू नाम का एक अमेरिकी जोड़ा भारत घूमने आया था। उनके परिवार में पहले से ही एक लड़की थी। भारत आने का उनका मकसद एक लड़के को गोद लेना था। वे एक सुंदर लड़के की तलाश में इस आश्रम में आए। उन्हें एक लड़का तो नहीं मिला, लेकिन सू की नज़र लैला पर पड़ी और लड़की की चमकीली भूरी आँखों और मासूम चेहरे को देखकर उसे उससे प्यार हो गया। कानूनी कार्रवाई करने के बाद लड़की को गोद ले लिया गया। सू ने उस लड़की का नाम लैला से बदलकर लिज कर दिया। वे वापस अमेरिका चले गए, लेकिन कुछ वर्षों बाद वे सिडनी में स्थायी रूप से बस गए। पिता ने बेटे को क्रिकेट खेलना सिखाया। घर के पार्क से शुरू होकर गली के लड़के के साथ क्रिकेट खेलने का यह सफ़र चला। क्रिकेट के प्रति उनका जुनून अपार था, लेकिन उन्होंने अपनी पढ़ाई भी पूरी की। क्रिकेट के उसके शौक को देखते हुए पिता ने उसे शुरू में क्रिकेट के एक क्लब में दाखिला दिलाया। उसकी बल्लेबाजी की प्रतिभा को देखकर उसके कोच ने उसके लिए आगे के रास्ते खोले और धीरे धीरे सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ती हुई इस लड़की ने जितना नाम कमाया उसकी कल्पना नहीं हो सकती। फिर उनका बल्ला बोलने लगा और साथ ही साथ उन्होंने रिकॉर्ड की बारिश कर दी। सन उन्नीस सौ संतानवे में न्यू साउथ वेल्स द्वारा उन्होंने पहला मैच खेला। 2001 में इंग्लैंड के खिलाफ ओडीआई मैच में डेब्यू किया। 2003 में इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में डेब्यू किया, जिसमें उन्होंने 120 रन नॉट आउट बनाए थे। 2005 में इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी मैच में डेब्यू किया था। इन्होंने अपने करियर में कुल आठ टेस्ट मैच खेले, जिसमें इन्होंने 416 रन बनाए और 23 विकेट झटके। 125 वनडे खेले 2728 रन बनाए और एक विकेट झटके और चौवन टी ट्वेंटी मैचेस खेले, सात सौ उनहत्तर रन बनाए और 60 विकेट लिए। वनडे में 1000 रन और 100 विकेट लेने वाली ये दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर बनी। जब आईसीसी की रैंकिंग प्रणाली शुरू हुई तो वह दुनिया की नंबर वन ऑलराउंडर थी। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान भी बनी और ओडीआई और टी ट्वेंटी में चार विश्व कप में भाग लिया। 2013 में उनकी टीम ने क्रिकेट विश्व कप जीता। उसके अगले दिन इस खिलाड़ी ने इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कह दिया। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने Lisa Sthalekar को अपने हॉल ऑफ़ फेम में शामिल किया है। कहा जाता है कि हर इंसान अपनी किस्मत लेकर आता है।
माता पिता ने लड़की को एक अनाथालय में छोड़ दिया, लेकिन नियति उसे पहले अमेरिका ले गई, फिर उसे ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम का कप्तान बना दिया। और आज Lisa Sthalekar की गिनती दुनिया के सबसे महान क्रिकेट खिलाड़ियों के रूप में होती है। तो दोस्तों, आपको भी इनके जीवन से प्रेरणा लेनी चाहिए कि जीवन की मुश्किलों को कैसे पार किया जाता है और अपने लक्ष्य को कैसे हासिल किया जाता है। इसका जीता जागता उदाहरण Lisa Sthalekar आपके सामने है, जिनकी कहानी आपने सुनी।